दोस्तों फूरी दुनिया को रमजान मुबारख और बस एक करोना रुपी वाइरस के माहूल में एक लॉकडाउन के माहूल में आप करिस वेशसान जा रखा गार सोच रहा था कि सातों समंदर मैं एक अत्तर परसंट पानी तर जंगल हैं पहाड हैं तो मेरा जनुमान है कि दस्य पंद्रा परसंट के बीच में पूरे विश्व में हम लोग साड़ी साथ्य सासों करोड लोग जो भी सातों समंदर रहते हैं और इस करोना के माहूल में जब से मैं पैदा हुआ हूँ तब से मुझे पता लगता ये सुपर पावर है ये सुपर पावर है ये सुपर पावर है ये सुपर पावर है लेकिन आज मैं बहुत बिश्वास के साथ कहे सकता हूँ दोस्तों कि सुपर पावर तो एक ही है जो ये नेचर है जिसने ये आखें बनाई जिसने ये मूँ बनाया जिसने हमारा बंडर्फिल शरीर बनाया और इस करोना के लॉकडाउन में पूरे विश्ष को कम से कम ये तो पता चल गया होगा कि पैसा देश नहीं चलाता है देश और दुनिया को चलाती है तो प्रकरती चलाती है और उसके बाद इस एक महीने में आज पूरे भारत में या पूरे विश्ष में इस पटल को कौन चला रहा है हमारे सफाई वाले चला रहा है हमारे सिक्यूटी गार चला रहा है हमारी नर्स बहने चला रहा है हमारे डॉक्टर भाई चला रहा है हमारे पुलिस भाई चला रहा है हमारे एंजियो वाले चला रहा हमारे वो ड्राइवर्स जो जिनको हम लोग अच्छे से नाम भी उनका नहीं लेते हैं लेकिन वो कृष्ण रूपी सार्थी जगह जगह जहां कि जानवरों से लेकर चोटी सब जगह खाने बाट रहे हैं आज आज देश को के सिस्टम को आदमी नहीं चला रहे हैं आज सेवादार चला रहे हैं और प्रकृती ने ये दिखा दिया कि एक करोना रूपी वाइरस पूरे साड़े साथ सो करोड लोगों में धीड में भी एक दूसरे को अलग कर सकता है और लेकिन प्रकृती ने अपने आपको प्रदूशन रहित कर लिया आज सारे आप देखें जंगल की सड़कों पर सारे जानवर आराम कर रहे हैं तो प्रकृती ने दिखा दिया है कि अगर आपको अच्छे से जीना है तो प्रकृती में जीना सीखो और प्रकृती के लिए जीना सीखो और नेचर को प्रणाम करके जीना सीखो नेचर से पंगा मत लो नेचर ने एक बार नहीं दसों बार इस बात को प्रमारित किया है कि दस सेकेंड आपको उखाड़ने के लिए काफी है मैं दूआ करता हूँ कि पूरे विश्मे रमजान का महिना शुरू हुआ है सब को ढे सारी शुपकामना है सबकी ईदी अच्छी मने और ईद के बाद में एक ऐसा संसार शुरू हो हम सबकी जीवन में ताकि हम लोग कम से कम एक दूसरे को इनसान मान के जीए एक दूसरे का सम् करके जीए क्योंकि जो अहम था हम मानवों का हम इंसानों का जो लोग अपना अहम अहम दिखाते थे मेरा ये मेरा ये वो अहम तो मिट्टी में मिला दिया है करोना ने तो प्लीज प्लीज इसके बाद अगर अहम मिट चुका है तो इसके बाद प्रेम से जीना सीखें एक दू झाल